हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो हाइब्रिड hibiscus plant के ऊपर है कि इनकी केयर हम किस तरह से कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि इनमें देखिए बहुत ही बड़ा फूल खिला हुआ है, कलियाँ भी बहुत ही बड़ी-बड़ी लगी हैं और काफ़ी हरे भरे हैं। बाकी जितने गुड़हल के पौधे थे सब में कलियाँ छोटी थी और पत्तियाँ पीली हो रही थी। मैंने अभी जल्द में वीडियो भी अपलोड की है और सबकी प्रूनिंग की, रिपोर्टिंग की, खाद वगैरह दे के मैंने सही कर दिया है। और ये देखिए बेचारे खिले हुए हैं तो मैंने सोचा कि इन इनके ऊपर अभी कोई काम नहीं, क्योंकि अभी कलियां हैं, पत्ते भी बहुत ही अच्छे से देखिए हरे हरे हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैं इनकी मिट्टी की गुड़ाई करके खाद दूंगी। फिर उसके बाद जैसा देखेंगे अभी फरवरी महीना बचा है तो मैं अगर देखूंगी कि इनमें फ्लावरिंग नहीं हो रही है और अब इनकी जो है प्रूनिंग करना है, रिपोर्टिंग करना है तो मैं कर दूंगी। लेकिन अभी जो है मैं इनमें थोड़ा सा खाद देने वाली हूँ। तो दोस्तों आप भी अपने गुड़हल के पौधे की देखभाल कर लीजिए, मिट्टी देख लीजिए और उन्हें रिपोर्टिंग कर दीजिए, प्रूनिंग कर दीजिए पौधों को चेक करके। और मैं आपको बताऊँ कि ऐसा करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम कर लेते हैं तो गर्मी भर जो है इनके फूल हमारे गार्डन में खिलते रहेंगे। तो इनके ऊपर केयर करना ज़्यादा मुश्किल नहीं, बहुत ही आसान है। छोटी सी कटिंग मैंने लगाई थी, कटिंग बहुत ही आराम से लग गई। ये देखिए जो है टीन के डिब्बे में मैं लगा रखी हूँ। तो मैं इनमें कौन सा फर्टिलाइज़र दूंगी वो भी आपको बताऊंगी। और ये देखिए कटिंग बहुत ही ईजी लग गई और अगर आप इनकी कटिंग भी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। मुझे नहीं पता था कि इनमें इस कलर के फूल आएंगे, लेकिन जब फूल खिले तो बहुत ही प्यारा लगा, अच्छा लगा, मन को खुशी मिली। तो दोस्तों आप भी जो है समर के लिए इन्हें तैयार कर सकते हैं। और ये देखिएगा जब इनमें फ्लावरिंग कम हो जाएगी ना तो मैं इनकी प्रूनिंग करूँगी। वैसे कुछ टहनियाँ जो पहले थी तो मैंने कट कर दिया था, इनमें देखिए मिलीबग लगे हुए हैं। तो दोस्तों जब इनमें फ्लावरिंग कम हो जाएगी तो मैं प्रूनिंग कर दूँगी ताकि गर्मी भर इनमें ढेर सारे फूल खिलते रहें। और अगर मिट्टी की बात करें दोस्तों तो मिट्टी इनकी बहुत ही फोरस है और इनकी गुड़ाई भी करनी है, गुड़ाई करके फिर खाद दे देंगे। ये देखिए छोटी छोटी कलियां निकली हुई है। तो अभी जो है कुछ नहीं करेंगे, बस इनमें खाद देंगे, पानी देंगे, फिर उसके बाद इन्हें धूप में रख देंगे। और दोस्तों आप भी अपने गुड़हल की प्रूनिंग कर सकते हैं, रिपोर्टिंग कर सकते हैं। मिट्टी को चेक चेक करके अगर गुड़हल की जड़ ऊपर की तरफ आ गई हैं तो आप समझ जाइए कि अब इन्हें रिपोर्टिंग करना है। तो दोस्तों देखभाल करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं करेंगे तो समर के मौसम में जो है ना फ्लावरिंग बहुत ही कम होगी, इसलिए इनकी देखभाल आप भी कर लीजिए। देखिए मैंने जितने गुड़हल लगे थे मैंने सबकी केयर कर ली, बचे थे ये तो देखिए अभी इनमें फ्लावरिंग हो रही है तो इनका भी नंबर लग जाएगा। फरवरी मंथ में मैं इनका जो है कटिंग वगैरह कर दूँगी। तो दोस्तों अगर हम खाद की बात करें ना तो खाद मैंने बहुत ही बढ़िया बनाई है जिनके उपयोग से हमारे सभी प्लांट स्वस्थ रहते हैं। तो इनमें मैंने मिला रखा है सरसों की खली और चाय की पत्ती और गोबर की सड़ी पुरानी खाद और दो चम्मच मैंने नीम खली मिला रखी है। सबको मिला के मैं इस तरह से मिट्टी के बर्तन में रख देती हूँ। फिर उसके बाद जो भी मन में आया दे देती हूँ। इन्हें जो है बनाना पिल फर्टिलाइज़र बहुत ही अच्छा लगता है, वो भी दे सकते हैं। तो दोस्तों कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, ढेर सारे पोषक तत्व मौजूद हैं जो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। जड़ मजबूत होती है, फूल बड़े-बड़े आते हैं, पत्ते हरे रहते हैं, टहनी मजबूत होती है। तो दोस्तों ऑर्गेनिक खाद जो होती है ना हमारे सभी प्लांट के लिए बहुत ही बढ़िया होती है। देखिए मुझे पता नहीं था कि इनमें इतने बड़े फूल आएंगे, इस कलर में आएंगे, क्योंकि कटिंग मांग कर लगाई गई थी। तो और देखिए जब मैंने सोचा कि अब चलिए इनकी केयर कर लें तो देखा कि इनमें फूल खिले हैं, बड़ा ही अच्छा लगा। और दोस्तों अब इनकी कटिंग मैं और ज़्यादा लगाऊंगी और इस तरह से केयर कर सकते हैं। अगर केयर नहीं करते हैं ना तो गर्मी में जो है फूल बहुत ही कम खिलेंगे। इसलिए दोस्तों इस समय जो है आप अपने गुड़हल के पौधे की अच्छी तरह से देखभाल कर लीजिए। जड़ मिट्टी के ऊपर आती है तो रिपोर्टिंग कर दीजिए और पत्ते पीले हो रहे हैं, फूल बहुत ही कम आ रहे हैं तो प्रूनिंग कर दीजिए। मिट्टी की गुड़ाई अच्छी तरह से करके उनमें खाद पानी दे के छोड़ दीजिए। फिर देखिएगा जैसे समर शुरू होता है तो आपका जो गुड़हल का पौधा है फूलों से भर जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।